नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे चेहरे पे पड़ने वाली झाइयों या फिर आँखों के नीचे जो काला धब्बा बन जाता है, यानी कि डार्क सर्कल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि उनके चेहरे पे झाइयाँ आ जाती हैं या फिर आँखों के नीचे ब्लैक हो जाता है, काला हो जाता है, स्किन काली हो जाती है। उन्हें बहुत ही बुरा अंदर से फील होता है और सोचते हैं कैसे ठीक होगा। तो सबसे पहले जो आपको करना है दोस्तों, वो अपनी डाइट में सुधार करना है, अपने खान पान की आदतों में सुधार करना है। ये पेट की गर्मी की वजह से होता है दोस्तों। तो आप अगर कोई भी बाजारू या फिर मसालेदार चीज़ें खाते हैं तो ये आदत सुधार दीजिए, जैसे कि अदरक, बहुत तीखा मसाला खाना, लाल मिर्च खाना या फिर बाज़ार के चिप्स वगैरह। ये जितनी भी मतलब गर्म चीज़ें होती हैं, पेट को गर्म करते हैं, गर्म मसाले होते हैं, इनको खाना बंद कर दीजिए। और पेट को ठंडे रखने वाली चीज़ें ज़रूर खाएं, जैसे नारियल पानी, या फिर अगर नारियल पानी नहीं ले पा रहे हैं तो नींबू पानी और उसमें हल्का नमक मिला करके, या कहें ओ आर एस का घोल अगर आपको है, ब्लैकनेस है तो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। लेकिन इन सब के साथ साथ एक आज हम औषधि भी बता रहे हैं दोस्तों, जो आपके लिए बेहद कारगर साबित होगी। आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है इसके लिए, अपने किचन में उपलब्ध सौंफ, जीरा एवं धनिया तीनों को दो दो चम्मच ले लीजिए। अब करना क्या है आपको कि इसे बारीक पीस लीजिए, चाहे मिक्सी में, सिलबट्टे पे या कहीं भी जहां आपको सुविधा हो, इसको पीस लीजिए बारीक और एक में मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद आपको हर रोज़ एक चम्मच पानी के साथ लेना है। हाँ, इसमें ध्यान रहे किसी किसी को पसंद नहीं आ सकता है, हो सकता है कि उनको इसका गंध या फिर इसका स्वाद पसंद ना हो, तो वो थोड़ा सा इसमें मिश्री मिक्स कर सकते हैं, इसके बाद ले सकते हैं। इससे क्या होगा कि सौंफ भी ठंडी प्रकृति का है, धनिया भी और जीरा भी, ये आपके पेट में तरलता लाएगा, ठंडक लाएगा, जिसकी वजह से अगर आपका पेट ठंडा रहेगा तो आपके फेस पर भी ग्लो रहेगा, आपकी ब्लैकनेस जो है वो ख़त्म हो जाएगी, झाइयाँ ख़त्म हो जाएंगी दोस्तों। फिर आप अगर कहीं भी जाते हैं तो कॉन्फिडेंट फील करते हैं, क्योंकि आपका चेहरा जो है वो ग्लो करता रहता है, आपकी स्किन अच्छी रहती है, हेल्दी रहती है। इसीलिए वैसे तो आपको कभी भी दोस्तों मसालेदार, ज़्यादा मसालेदार खाने खाने ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो केवल ये फेस के लिए ही नहीं, पेट के लिए से लेकर के स्वास्थ्य के लिए हर तरह से हानिकारक होता है बहुत ज़्यादा तीखा या फिर मसालेदार खाना खाना। तो इसीलिए ख्याल रखिए आप कि बहुत ज़्यादा मसालेदार खाने न खाएं।
तो देखा दोस्तों आपने कि हम आप सभी के ब्लैकनेस को हटाने के लिए, यानी कि फेस की झाइयों को हटाने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन औषधि लेकर के आए, जो कि आपके लिए कारगर साबित होगी। हाँ, इसके साथ साथ आपको जो हमने स्टार्टिंग में सुझाव दिया, जिन हैबिट्स को बदलने के लिए बोला, अगर आप मसाले वगैरह खाने के शौकीन हैं तो तो उन्हें बदल लीजिए। बहुत ज़्यादा तीखा मीठा ना खाया कीजिए या खट्टा बहुत ज़्यादा ना हो, नॉर्मल खाइए, फिर आपका सारा ठीक हो जाएगा, यानी कि झाइयाँ ठीक हो जाएंगी, फेस पे चमक रहेगी। दोस्तों अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण औषधियों को लेकर के। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।